इंडिया में ये तीन सस्ती ईवी कार्स आपको जल्दी देखने के लिए मिलने वाली हैं। और इनमें सबसे अच्छी बात यह है कि ये तीनों ही कार्स बजट ईवी कार्स होने वाली हैं। तो सबसे पहले नंबर पर आती है ओला की तरफ़ से आने वाली ईवी कार। कुछ टाइम पहले ही ओला ने अपनी ईवी कार्स का ट्रेलर लॉन्च किया था, जिसमें हमें सेडान, एसयूवी और एक हैचबैक ईवी कार देखने के लिए मिली थी। ओला की जो हैचबैक ईवी कार है, उसमें आपको कम प्राइस के साथ काफ़ी अच्छी ड्राइविंग रेंज देखने के लिए मिलेगी। और कार का जो डिज़ाइन है, वो भी काफ़ी फ्यूचरिस्टिक रहने वाला है। क्योंकि जिस टीम ने महिंद्रा की बोर्न इलेक्ट्रिक कार्स को डिज़ाइन किया है, ओला की ईवी कार्स को भी उसी टीम ने डिज़ाइन किया है। इस कार का जो कंपटीशन है, वो सभी 10 से 15 लाख के बीच में आने वाली ईवी कार से रहने वाला है। कार का डिज़ाइन और स्पेक्स कैसे रहने वाले हैं, चांसेस है कि 15 अगस्त के कार शोकेज में रिवील किए जाएँगे। और फीचर्स भी आपको इस कार में काफ़ी एडवांस मिलने वाले हैं। अब दूसरी जो हमारी ईवी कार है, वो इन तीनों ही कार्स में सबसे कम प्राइस के ऊपर आपको देखने के लिए मिलेगी। कार में कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भले ही थोड़े कम होंगे, पर वहीं कार का जो प्राइस है वो भी कम होगा। ये कार इंडिया में लॉन्च की जाएगी सिट्रोन कंपनी की तरफ़ से, जो पूरी सिट्रोन सी थ्री के ऊपर ही बेस्ड रहने वाली है। इस कार के साथ कंपनी का मेन फोकस है कि ये कार कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा बायर्स को ऑफ़र कर पाए। अगर किसी का बजट कम है तो वह इस कार के बेस वेरिएंट कम ड्राइविंग रेंज वाले वर्जन के साथ भी जा सकता है, जिसमें भले ही आपको फीचर्स थोड़े से कम मिलेंगे, लेकिन जिन फीचर्स का यूज़ प्रैक्टिकल लाइफ में ज़्यादा होता है, वो आपको और बेटर ऑफ़र किए जाएँगे। इस कार की जो ड्राइविंग रेंज है वो आपको 250 किलोमीटर से लेकर 350 किलोमीटर तक देखने के लिए मिल सकती है, और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी आपको इस कार में मिल जाएगा। कार के जो लुक्स हैं वो नॉर्मल सिट्रोन सी थ्री से काफ़ी सिमिलर ही रहने वाले हैं। इस ईवी कार को कंपनी इस ईयर के एंड तक रिवील करने वाली है। अब हमारी तीसरी और लास्ट जो ईवी कार है वो है Mahindra XUV four double O. XUV four double O current XUV three double O से लेंथ में और ज़्यादा बड़ी है और ये कार इलेक्ट्रिक भी है, इसीलिए लुक सिमिलर होने के बाद भी इस कार का नाम XUV four double O market में रखा जाएगा। इस कार में जो सबसे ज़्यादा मेन हाईलाइटेड चीज़ें हैं वो है इस कार की परफॉर्मेंस, ड्राइविंग रेंज और फीचर्स। XUV four double O में आपको हाई डेंसिटी सेल्स वाला बैटरी पैक देखने के लिए मिलता है, जो नेक्सॉन ईवी के बैटरी पैक से भी अच्छा रहने वाला है। इस बैटरी पैक के साथ कार 150 bhp तक की पावर को प्रोड्यूस कर पाएगी और 400 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज भी आपको इस कार में मिलने वाली है। साथ ही जो महिंद्रा के ट्रेंडिंग फीचर्स हैं वो भी आपको इस कार में मिलने वाले हैं, जिसमें एडेस और सनरूफ काफ़ी मेन है। इस कार को भी कंपनी चांसेस है कि अपनी बोर्न इलेक्ट्रिक कार्स के साथ ही लॉन्च कर दे। तो सारी ही कार्स काफ़ी अच्छी रहने वाली है। अब एक अच्छा काम आप भी कर सकते हैं, आपको बस नीचे वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है और आपका ये काम हो जाएगा। और आप लोग इन तीनों कार्स में से कौन सी कार को बाई करना चाहते हैं, ये बात भी कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे और कार्स पसंद आ गए तो वीडियो को लाइक शेयर, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।